जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम 91.2 रेडियो NOIDA Lok Manch पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब आप सुनेंगे प्रेरक कहानियाँ जयश्री पुरवार जी के द्वारा।
बच्चों, मैं जयश्री पुरवार आज तुम लोगों के लिए एक बहुत छोटी सी सुंदर सी प्यारी सी कहानी लेकर आई हूँ की सीख को याद रखना। कहानी का नाम है किसी से शिकायत क्यों। एक राजा था और उसका एक प्यारा सा नौकर। नौकर बहुत स्वामी भक्त था। इस कारण उस नौकर के भक्ति भाव से राजा बहुत प्रभावित था। राजा उसे हमेशा साथ रखता था, अपने कमरे ही में सुलाता भी था। उस पर बहुत भरोसा था राजा को। दोनों एक दिन शिकार खेलने गए और जंगल में राह भटक गए। उन्हें भूख भी लगी थी। एक पेड़ के नीचे दोनों खड़े थे। एक फल लगा था, अपरिचित अनजान सा फल। राजा ने तोड़ लिया। जैसे उसकी आदत थी, चाकू निकालकर उसने एक टुकड़ा काटकर अपने नौकर को दे दिया, जो वो हमेशा देता था। पहले नौकर को देता था, फिर खुद खाता था। नौकर ने खाया, बड़े अहोभाव से कहा, एक कली और प्रभु, एक कली और दे दी राजा ने। उसने फिर कहा, एक कली और। तो तीन हिस्से वो ले लिया और एक हिस्सा ही अब केवल राजा के लिए बचा था। राजा ने कहा, अब एक मेरे लिए छोड़, अब मत मांग। पर उसने कहा, नहीं मालिक, ये फल तो पूरा मैं ही खाऊंगा। राजा को भी जिज्ञासा बढ़ी कि इतना मीठा फल है, ऐसा उसने तो कभी नहीं किया। दोनों में छीना झपटी होने लगी, लेकिन नौकर ने छीन ही लिया उस फल के टुकड़े को राजा के हाथ से। उसने कहा, रुक, अब ये जरूरत से ज्यादा हो गई। राजा बोला, तो तीन हिस्से खा चुका है, एक ही फल वृक्ष पर था, मैं भी भूखा हूँ और मेरे मन में भी जिज्ञासा उठ रही है कि इतनी तो तूने कभी किसी चीज के लिए नहीं मांग की, ये मुझे वापस दे दे। नौकर ने कहा, मालिक मत ले, मुझे खा लेने दे। पर राजा न माना तो उसे देना ही पड़ा। राजा ने उस फल को जब चखा तो उसे पता चला फल तो बहुत कड़वा था, जहर जैसा था। ऐसी कड़वी चीज उसने अपने जीवन में कभी नहीं खाई थी।
उसने कहा, पागल, ये फल क्या, ये तो जहर है। तूने कहा क्यों नहीं? तीनों टुकड़े तूने खा लिया अकेले। तब नौकर ने कहा, जिन हाथों से मुझे इतने स्वादिष्ट फल मिलते रहे, भोजन मिलता रहा, उन हाथों से एक कड़वे फल की क्या शिकायत करना? शिकायत तो मुझे आपसे दूर ले जाएगी, धन्यवाद पास लाएगा। और इसीलिए मैं नहीं चाहता था कि आप इस फल को चखे भी। अब सोचिए, उस दिन वो नौकर राजा के हृदय के जितने करीब आ गया कि कहा नहीं जा सकता। राजा रोने लगा। वो तो बिल्कुल जहर सा फल था, वो तो मुंह में ले जाने योग्य भी ना था, और उसने इतने अवभाव से, इतनी प्रसन्नता से उसे स्वीकार कर लिया। वो नहीं चाहता था कि इस कड़वे फल को राजा चखे, क्योंकि राजा को चखेगा, राजा के मुंह का स्वाद खराब हो जाएगा। तो इस सुंदर कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि ईश्वर ने हमें इतना तो दिया है, तो शिकायत करने की क्या ज़रूरत। जो शिकायत करता है वो गलत होता है। हमेशा सबसे स्नेह बनाए रखो और सम्मान बनाए रखो। जो तुमसे स्नेह करे, जो तुमको सम्मान दे, उससे शिकायत क्यों? तो नए साल पर इस कहानी की सीख को बच्चों तुम लोग याद रखना। अब अगले रविवार को मैं तुम लोगों से फिर मिलूंगी। नमस्कार।